नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। बात करेंगे एचएसएससी भर्तियों से जुड़ी ताज़ा अपडेट के साथ। तो सीईटी ग्रुप सी का संशोधित परिणाम जारी, बीस हज़ार नियुक्तियों का रास्ता साफ हो गया है और दोबारा विज्ञापित होंगे पद। तो जो है ग्रुप सी के लिए जो है सीईटी को जो हुआ था उसके लिए कल रिजल्ट रिवाइज कर दिया गया है और साथ में अब पदों को जो है एडवर्टाइजमेंट कर दिया जाएगा। हाईकोर्ट के फैसले के आधार पर कर्मचारी चयन आयोग ने बिना बोनस अंक दिए मेरिट सूची जारी कर दी है और 24 ग्रुपों का जारी हो चुका परिणाम, इसके बारे में भी बात करेंगे। पहले ग्रुप डी के रिजल्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ग्रुप डी का तेरह हज़ार छः सौ सत्तावन का दोबारा से रिजल्ट आना सारा, ठीक है। एक बार रिवाइज रिजल्ट डालेंगे। मैंने पहले लाइव में भी आपको बताया था कि रिजल्ट रिवाइज होना बहुत ज़रूरी है। आयोग हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ इस सप्ताह पुनर्विचार याचिका दायर करेगा। आयोग का कहना है कि जो कर्मचारी चयनित हो चुके हैं उन्हें बिना आर्थिक सामाजिक अंकों के मेरिट के आधार पर नौकरी ज्वाइन कराई गई है, इसलिए छूट की मांग करेंगे। नए सिरे से जारी होगा ग्रुप डी के शेष पदों का परिणाम। ग्रुप डी के तेरह हज़ार छः सौ सत्तावन पदों के लिए नौ लाख पचास हज़ार अभ्यर्थियों ने सीईटी की परीक्षा दी थी, जिसमें से चार लाख बीस हज़ार अभ्यर्थी क्वालिफाई हुए थे। इसमें ग्यारह हज़ार से अधिक ने ज्वाइन की कर लिया है, जबकि छब्बीस सौ सत्तावन का रिजल्ट बोनस अंक के कारण रोक लिया गया था। अब आयोग बिना अतिरिक्त अंक नए सिरे से इन पदों का परिणाम जारी करेगा, यानी पचानवे में से एक बार सभी का तेरह हज़ार छः सौ सत्तावन का रिजल्ट निकाल के दे देगा, ताकि किसी भी प्रकार की किसी भी कैटेगरी में दिक्कत ना रहे, कट ऑफ भी स्पष्ट हो जाए और किसी भी कैंडिडेट को ये ना रहे कि मेरे नंबर ज़्यादा थे, मेरा नाम नहीं आया हुआ है, ठीक है। तो कंप्लीट रिजल्ट निकाल के दे देंगे और साथ में कैटेगरियों की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। साथ में जो है छब्बीस सौ साठ कैंडिडेट की जो लिस्ट बची हुई है उसका मामला भी सोल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो ये कंप्लीट निकाल देंगे, साथ में वेटिंग भी लगा देंगे, वेटिंग क्लियर बाद में होगी। तो ये प्लानिंग है इनकी। और जो रिजल्ट जारी किया गया था उसमें स्पष्ट लिखा गया था कि ये टेम्परेरी रिजल्ट है, ठीक है, प्रोविजनल रिजल्ट है, इस अभी ये फाइनल रिजल्ट नहीं है। हालाँकि जो ज्वाइन कर चुके हैं उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है, जो ज्वाइन कर चुके हैं उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर कट ऑफ से ज़्यादा ही कम नंबर है तो बेशक आपको थोड़ी समस्या हो सकती है। हाईकोर्ट के आदेशानुसार परिणाम संशोधित किया है, जल्द पुनर्विचार याचिका दायर की जाएगी। हमारी कोशिश होगी कि भर्ती को जल्दी पूरा किया जाए, हिम्मत सिंह अध्यक्ष ने ये बातें कही हैं। चौबीस ग्रुप में बात करें तो आयोग ने ग्रुप सी के बत्तीस हज़ार पदों के लिए चार सौ एक तरह के पदों का लेकर आवेदन मांगे थे। इसके लिए तिरसठ ग्रुप बनाए गए थे। चौबीस ग्रुप की इस परीक्षा का परिणाम जारी हो चुका है और ग्रुप सी व डी के कुल तेईस हज़ार कर्मचारी नौकरी भी ज्वाइन कर चुके हैं। अब ग्रुप सी के करीब बीस हज़ार पद खाली हैं। इसमें ग्रुप छप्पन व सत्तावन ग्रुप एक पदों पर केस हाईकोर्ट में लंबित है, इसलिए आयोग शेष बीस हज़ार पदों को नए सिरे से विज्ञापित करेगा और आवेदन मांगे मांगे जाएंगे। फिर पदों के मुकाबले चार गुना अभ्यर्थियों को परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा, यानी पदों के मुकाबले, यानी पोस्ट वाइज होगा भाई, ग्रुप वाइज मुश्किल अब की बार। और इसके परिणाम के आधार पर ही फाइनल मेरिट सूची जारी की जाएगी, ठीक है। उसके बाद बात करें टीजीटी भर्ती की। टीजीटी भर्ती पर यहाँ पे आप देख सकते हो इकतीस मई को कोर्ट ने आर्थिक सामाजिक आधार पर दिए जाने वाले अंकों को अवैध करार दिया था। साथ ही नए सिरे से परिणाम और मेरिट सूची जारी करने के आदेश दिए थे। हाईकोर्ट के आदेश का पालन करते हुए आयोग ने परिणाम संशोधित किया है। वहीं आयोग इस फैसले में से साफ हो गया है कि टीजीटी के चौहत्तर इकहत्तर पदों पर भी बिना आर्थिक सामाजिक आधार पर अंकों के परिणाम जारी किया जाएगा। चौहत्तर सौ इकहत्तर का रिजल्ट भी जो आपको पता है पचानवे में से आएगा, लेकिन एक एक्सप्रेस वाला केस है, उसका पता नहीं क्या झंझट रहेगा, वो भी इतना दम नहीं है उसमें। लेकिन वही बात है, भर्ती को लटकाने का मामला है, कितना और लटकाते हैं ये। आयोग इसी सप्ताह नए सिरे से इन पदों का विज्ञापित कर आवेदन मांगेगा। तो इसी सप्ताह जो है आपसे सीईटी ग्रुप सी वालों के लिए आवेदन मांग ली जाएंगे। सीईटी की नई मेरिट सूची के आधार पर ही जो है पदों के चार गुना अभ्यर्थियों को दूसरी परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। मंगलवार रात आयोग ने संशोधित परिणाम वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है। तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी। और सीईटी पास करने वाले दोबारा पदों के लिए मांगे जाएंगे आवेदन। तेईस हज़ार नौकरियों जो युवा कर रहे हैं उनको एक बार पुनर्वाद याचिका डाल दी जाएगी, रिव्यू डाल देंगे हाई कोर्ट में और इनका समाधान कर दिया जाएगा। संशोधित परिणाम में कम से कम हो गए हैं अंक पंद्रह हज़ार प्रभावित, तो पंद्रह हज़ार कैंडिडेट इसमें प्रभावित हुए हैं जिसके नंबर कम हो गए हैं। तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी, हर अपडेट मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल घंटी को प्रेस कर लेना। वीडियो आपने देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।